जय हिंद, जय भारत साथियों। गाइज यहाँ पर आप सबको मैं क्लियर कर दूं कि आज हम क्या सीखने वाले हैं, rekha. ओके, और rekha को इंग्लिश में क्या कहते हैं, लाइन कहते हैं। तो गाइज यहाँ पर आप सब देख पा रहे हैं परिभाषा में क्या लिखा हुआ है, आसानी से समझिए। गाइज यहाँ पर आप सबको दिख रहा है कि किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने पर एक प्राप्त होने वाला आकृति rekha कहलाती है। गाइज यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, ये परिभाषा को आप देखिए और यहाँ पर क्या कर रहा हूं मैं, देखिए ये एक बिंदु है और दूसरा एक बिंदु यहाँ है। आप सीधे सीधे इसको क्या कर लीजिए, मिला लीजिए इस तरह से। तो मैं लाल से मिला ले रहा हूँ, आप सीधे खींच लीजिएगा। तो इस तरह से आप मिला लीजिए। ये जो यहाँ पर आकृति बना है ना, यही आकृति हमारा क्या है गाइज, rekha है। मैं आपको कह दूं, अगर आपको video समझ में आ जाएगी तो भाई लाइक करना, और नहीं तो डिसलाइक करके और नीचे कुछ भी लिखकर चले जाना। यहां पर ये जो आकृति आपको दिख रही है क्या है, rekha है। इसलिए है क्योंकि एक बिंदु यहां है और दूसरा बिंदु यहां है। एक से दूसरे बिंदु तक मिलाने वाली ये जो आकृति दिख रहा है ना आपको, यही आकृति हमारा क्या है, rekha है। और हाँ गाइज, rekha में बात आपको ये ख्याल रखना है कि rekha हमारा दोनों तरफ बढ़ सकता है, इधर भी ले जा सकते हैं और इधर भी ले जा सकते हैं। तो rekha का कोई अंत बिंदु नहीं होता है, ये आप ख्याल रखिएगा। इसके बाद आगे मैंने और छोटी सी बात लिख दिया है, आप देखिए यहाँ पर, यहाँ पर मैंने आसानी से लिख दिया है कि rekha बिंदुओं के मेल से बनती है। मतलब ये कि बिंदु जब आपस में मिलेंगे, यहाँ पर देखिए ये एक बिंदु है, दूसरा बिंदु यहाँ, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, ये जैसे ही धीरे धीरे आपस में मिलेंगे ये एक हमारा rekha तैयार हो जाएगा। आप सीधा सीधा खींच सकते हैं। तो बिंदुओं के मेल से बनने वाला आकृति हमारा क्या कहलाएगा, rekha. लेकिन वो सीधे ले जा सकते हैं। और हाँ, इसका कभी अंत नहीं होता है, आप जहां भी ले जाएंगे वहां जा सकता है, यानी ये अनंत तक जा सकता है। इसके बाद मैंने आगे लिखा है कि rekha का कोई अंत बिंदु नहीं होता है, ये मैंने अभी अभी बता दिया है। तो I hope ये video आपको क्लियर रहा होगा। अगर आपको इस video से कुछ भी सीख मिल गया हो तो बढ़िया है, और नहीं तो आप गलती कर रहे हैं। तो bye bye, take care, best of luck, बने रहिए और जुड़े रहिए।